Hello student, स्वागत है आपका ग्लोरियस स्टडी पॉइंट क्लासेस में। मैं Shivam sharma, students class tenth and twelfth Uttarakhand board के जो स्टूडेंट्स हैं उनके रिजल्ट को लेकर एक बहुत बड़ा अपडेट आया है, ठीक है। तो सारा इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्या अपडेट है, वो आपका रिजल्ट कब जारी किया जाएगा, कैसे कैसे आपका रिजल्ट जारी होगा, कब तक आपकी नोटबुक चेकिंग होगी, कितने बच्चों ने इस बार परीक्षाएं दी हैं, कितने शिक्षक आपकी नोटबुक चेक करेंगे, सारा हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको इसी तरीके का लेटेस्ट अपडेट मिलता रहे। स्टूडेंट्स, कल मैंने एक वीडियो अपना अपलोड किया था कि आपका रिजल्ट जो है मई में घोषित किया जाएगा, इतने अप्रैल तक आपकी नोटबुक चेकिंग होंगी, फिर इलेक्शन आ जाएंगे, ऐसे ऐसे करके मैंने आपको प्रोसेस बताया था। बट एक उत्तराखंड बोर्ड ने एक नया अपडेट जारी किया है जिसको देख के अब ये कब तक इसको ऑफिशियल नोटिस मिलता है, कैसे उत्तराखंड बोर्ड इस ऑफिशियल नोटिस देता है नहीं देता, सारा इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। <clears throat> तो आइए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे कि आपका रिजल्ट कब जारी किया जाएगा। यहाँ पे देखेंगे Uttara GSP classes Shivam sharma Uttarakhand board exam 2024 class tenth and twelfth result update. यानी चैनल का नाम आपको पता है, अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है, ताकि आपको इसी तरह का अपडेट मिलता रहे। तो हम यहाँ देखेंगे सबसे पहले Uttarakhand board class tenth and twelfth result 2024। इस साल उत्तराखंड बोर्ड की परीक्षाएं 20 दिन पहले शुरू की गई थी। उत्तराखंड बोर्ड ने रिजल्ट का लक्ष्य 30 अप्रैल तय किया, यानी रिजल्ट आपका कब तक तय कर दिया इन्होंने, 30 अप्रैल को रिजल्ट घोषित करने की तारीख इन्होंने तय किया। पूरा डिस्कस करें, पूरा वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा ताकि आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएं। यहाँ देखें, उत्तराखंड बोर्ड ने रिजल्ट का लक्ष्य 30 अप्रैल तय किया है। शिक्षा मंत्री धन सिंह रावत ने रिजल्ट में सुधार के निर्देश दिए गए हैं। उत्तराखंड बोर्ड 10वीं और 12वीं परीक्षा का रिजल्ट 30 अप्रैल से पहले जारी हो जाएगा। यानी कहने का मतलब है आपका रिजल्ट की जो डेट है 30 अप्रैल इन्होंने तय कर दी है, यानी 30 अप्रैल को आपका रिजल्ट क्या हो जाएगा, घोषित कर दिया जाएगा। आगे ही बात करते हैं 30 अप्रैल से पहले क्या होगा, आपका रिजल्ट घोषित करने की इन्होंने कहा है। अभी आगे चीज़ मैं समझाता हूँ क्या है। बोर्ड परीक्षाएं समाप्त होने के बाद विद्यालय शिक्षा परिषद ने मूल्यांकन की तैयारी शुरू कर दी है। उत्तराखंड में 3500 शिक्षकों को, यानी 3500 प्लस, यानी आप ये भी कह सकते हैं 3600 भी होंगे, साढ़े पाँच, तीन हज़ार पाँच सौ पचास भी हो सकते हैं, कितने भी शिक्षक जो हैं इस बार उत्तराखंड बोर्ड की परीक्षा में क्या हुआ शामिल हुए थे, इंटरमीडिएट और हाई स्कूल की, ठीक है। 2,10,000 जो है छात्रों ने क्या कि कॉपियाँ इन्होंने जाती हैं, क्योंकि पेपर इन्होंने इस बार जो है बच्चों ने जो पेपर दिए हैं 2,10,000 छात्रों की कॉपियाँ इस बार जचेंगी, तो इतने बच्चों ने पेपर दिए हैं। शिक्षा परिषद सभापति महावीर सिंह बिष्ट ने बताया कि मूल्यांकन परीक्षा जो है आपकी 27 मार्च से मूल्यांकन प्रक्रिया जो है 27 मार्च से आपकी स्टार्ट हो जाएगी। इसकी तैयारी 22 मार्च की एक उच्च स्तरीय बैठक में की जाएगी कि उन्हें कैसे कैसे नोटबुक चेक करनी है। शिक्षा विभाग ने इस साल बोर्ड परीक्षाओं का पैटर्न बदला है। परीक्षाएं जो है 20 दिन पहले शुरू हुई थी और रिजल्ट का लक्ष्य भी इन्होंने 30 अप्रैल तक तय किया है। अभी इन्होंने तय किया है कि बीस अ-, 30 अप्रैल तक आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। 2-4 दिन अप डाउन हो सकते हैं, ठीक है, या तो 30 अप्रैल से पहले आ जाएगा या 30 अप्रैल के 1-2 दिन बाद में आपका रिजल्ट घोषित करता है। I hope आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी कि आपका रिजल्ट कब घोषित किया जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। Thank you.